नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ वीडियोस से मैं आपको बता रहा हूं कि कुंडली देखते वक्त हमें क्या-क्या चीजें देखनी चाहिए, उससे कुंडली में प्रेडिक्शन करने में बहुत आसानी है। उसके साथ-साथ मैं कई प्रश्नों के उत्तर भी आपको दे रहा हूं कि जब कोई जातक आता है और वो कोई स्पेशल प्रश्न पूछता है आपसे आके, तो कैसे आप उसका जवाब देंगे, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। थोड़ा सा आ, उसी में कुंडली देखते वक्त क्या देखें, उसमें मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है 22वां द्रेष्काण और 64वां नावांश। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसके अंदर, क्योंकि इस 64वें नावांश से या 22वें द्रेष्काण से जब भी कोई अशुभ ग्रह गोचर करता है तो कुछ ना कुछ पीड़ा अवश्य हो। अब ये 22वां द्रेष्काण कैसे निकालते हैं, 64वां नावांश कैसे निकालते हैं, ये भी एक देखने वाली बात है, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, आप वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं 22वें द्रेष्काण। 22वां द्रेष्काण क्या होता है? द्रेष्काण पहले समझिए आप कि डी वन चार्ट जो आपका है, जो कुंड, जन्म कुंडली आपकी है, उसके एक भाग का तीन हिस्से जो करते हैं उसको द्रेष्काण बोलते हैं। पहला हिस्सा पहला द्रेष्काण, दूसरा हिस्सा दूसरा द्रेष्काण, तीसरा हिस्सा तीसरा। तो जैसे देखिए हमने ये पहला भाव है इस कुंडली का, ये पहला भाव है, इस पहले भाव के हमने ये तीन हिस्से किए हुए हैं, वन टू थ्री, तीन इक्वल हिस्से किए जाते हैं। वो तीनों हिस्से जो हैं वो द्रेष्काण का। पहला हिस्सा जीरो से दस डिग्री का होता है, दूसरा दस से बीस डिग्री का और तीसरा बीस से तीस डिग्री होता है। तो यानी कि एक भाव के अंदर तीन द्रेष्काण आ गए, एक भाव में तीन द्रेष्काण आ गए, तो टोटल मिला के कितने भाव हैं? बारह भाव हैं, तो छत्तीस द्रेष्काण हो जाएंगे। लेकिन हम बात कर रहे हैं बाईसवें द्रेष्काण। बाईसवां द्रेष्काण इंपॉर्टेंट होता है और उस पर कोई भी अशुभ ग्रह गोचर करे, अशुभ ग्रह मीन्स जो नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह हैं, जैसे मंगल है, शनि है, सूर्य है, राहु है, केतु है, अगर ये अशुभ ग्रह गोचर करते हैं उस बाईसवें द्रेष्काण से तो मनुष्य को पीड़ा हो। अब किसका बाईसवां द्रेष्काण कैसे निकालें या किसका किसका कैसे ना निकालें, चौसठ नावांश कैसे निकालें, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट। तो मैंने आपको बताया कि एक भाव के अंदर तीन द्रेष्काण होते हैं, तो टोटल भाव क्या है, यहाँ से चलेंगे हम तीन द्रेष्काण, तीन इस भाव के जोड़े छह, देन तीन नौ और तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अठारह, तीन इक्कीस, तो आठवें भाव में चौबीस द्रेष्काण होंगे, यानी कि बाईस, तेईस और चौबीस। आठवें भाव के अंदर, आठवें भाव में बाईस, तेईस और चौबीस, तीन द्रेष्काण ये आएंगे। तो जो आठवां द्रेष्काण आएगा वो आपकी कुंडली के आठवें भाव में आएगा। अब उसको कैसे पता लगाएं उस पर कि भी उसके ऊपर गोचर कर रहा है कोई ग्रह, मैलेफिक प्लेनेट या नहीं गोचर कर रहा है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। जैसे कि तीन द्रेष्काण मैंने आपको बता दिए कि पहला द्रेष्काण जीरो से दस, दूसरा द्रेष्काण दस से बीस और बीस से तीस, तीसरा द्रेष्काण। अब इसमें ये बात ध्यान रखनी कि लगन की जितनी डिग्री है इस कुंडली में, जितनी डिग्री लगन की है ये आपको ध्यान रखनी है। सपोज कीजिए कि आपका लगन पांच डिग्री का है, यहाँ पे कोई भी लगन है, मेष लगन है, वृषभ लगन है, मिथुन लगन है, कोई भी लगन हो सकता है। तो लगन की जो डिग्री यहाँ पर है उस डिग्री में आठवें भाव में, आठवीं राशि में, आठवें भाव में उस डिग्री पे कोई अगर आएगा मैलेफिक प्लेनेट तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी और मनुष्य को जातक। अब जैसे कैसे इसको आगे निकालेंगे, आगे चलते हैं, इसको मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा और डिटेल में कैसे हम लोग इसको देखते हैं। इसी के प्रकार से चौसठवां नावांश हो, चौसठवां नावांश जो होता है उसमें क्या है कि एक राशि के नौ हिस्से किए जाते हैं। तीस डिग्री की एक राशि होती है, हम जानते हैं, तो उसके नौ हिस्से जब करेंगे तो एक राशि, एक हिस्से का मान आएगा तीन डिग्री बीस। तो नौ हिस्से इसके करे गए तो हर भाव के नौ नौ हिस्से किए जाते हैं। तो बारह इंटू नाइन हो गया एक सौ आठ, यानी टोटल मिला के एक सौ आठ नवांश बन जाते। उस एक सौ आठ में से हमको चौसठवां नवांश ढूंढना है, तो चौसठवां कहाँ आएगा? नौ यहाँ आ गए, नौ और नौ अट्ठारह, नौ सत्ताईस, नौ छत्तीस, नौ पैंतालीस, नौ चौवन और नौ तिरसठ, तो तिरसठ यहाँ तक हो गए और नौ बहत्तर, यानी चौसठ से बहत्तर तक जो हो गया वो आठवें भाव में जो राशि है वहां पर वो द्रेष्काण। तो आठवें भाव में जो राशि जो लगन की डिग्री के बराबर है वो चौसठवां नवांश आपकी हो जाता। तो चौसठवां नवांश में यदि कोई अशुभ ग्रह गोचर करता है, उस राशि से गोचर करता है, तो तकलीफ होती है जातक, ये ध्यान देना चाहिए। तो ये जैसे मैंने आपको यहाँ दिखाया है कि एक नवांश का मान होता है जीरो से तीन डिग्री बीस मिनट, दूसरे का तीन डिग्री बीस मिनट से उसमें तीन डिग्री बीस मिनट और जोड़ेंगे तो छह डिग्री चालीस मिनट, फिर तीन डिग्री बीस मिनट जोड़ेंगे तो दस डिग्री तक आ जाएगा तीसरे का। तो इसी प्रकार से आगे तक तीस डिग्री तक हमारा चलता है। ये हमारे नवांश हो गए जो जिनका हम लोग डिग्री की बात करते। तो सिंपल सिस्टम है कि planet in the eighth house, जो भी ग्रह आठवें भाव में हो, अगर उसकी डिग्री लगन की डिग्री के बराबर हो जाए तो वो चौसठवें नवांश में कहलाता है। प्लेनेट जो आठवें हाउस में है उसकी डिग्री लगन की डिग्री के बराबर हो जाए तो कहा जाता है कि वो चौसठवें नवांश में है, और वो अगर अशुभ प्लेनेट है तो थोड़ा सा नुकसान देता है। अब ये इसके अंदर एक चीज और है कि चौसठवां नवांश कैसे देख लें, जस्ट ऐसे अगर हमें देखना हो तो कैसे देख, तो सबसे बढ़िया सिस्टम होता है कि डी नाइन चार्ट, आप नवांश चार्ट, डी नाइन चार्ट में लगन से चौथे भाव में जो राशि आती है वो चौसठवें नवांश की राशि है, और डी नाइन में चंद्र से जो चौथे भाव में राशि आती है वो चंद्र से चौसठवें नवांश की राशि है। सिंपल सिद्धांत आपको लगाना है, इसमें ज्यादा वो नहीं करना। जैसे आपका ये चार्ट है, एक सेकंड में आपको डी नाइन दिखा देता हूँ तो आपको आइडिया रहेगा। ये आपका डी वन चार्ट है, इधर आपका ये डी नाइन चार्ट। तो डी नाइन चार्ट में लगन से चौथी, यानी लगन ये आपका यहाँ से, ये लगन आपका हो गया, यहाँ से चौथे भाव में जो राशि है एक दो तीन चार, यानी बारह नंबर राशि। तो मतलब ये हुआ कि चौसठवां नवांश आपका जो स्वामी हुआ वो जुपिटर हो गया, बृहस्पति हो, चौसठवें नवांश का स्वामी बृहस्पति। लोगों में ये धारणा भी है, कहा जाता है कि लगन से चौसठवां नवांश देखें या चंद्रमा से देखें, तो तरह तरह की किताबों में, शास्त्रों में तरह तरह का मत है। जातक परिजात कहता है कि चंद्र से नवा नवांश देखना चाहिए। बृहत पाराशर होरा शास्त्रा वगैरह बताते हैं कि लगन से चौसठवें नवांश की प्रधान, चंद्र से भी कहते हैं देखने के लिए, लेकिन लगन से चौसठवें नवांश की प्रधानता बताते हैं। तो चंद्रमा से अगर आपको चौसठवां नवांश देखना हो तो चंद्रमा से चौसठवां नवांश देखिए। चंद्रमा कहाँ है आपका बैठा हुआ? चंद्रमा आपका इस भाव में बैठा हुआ है, तो यहाँ से चार भाव चलिए, एक दो तीन चार, यानी वीनस शुक्र की राशि है, तो शुक्र जो है वो आपका चौसठवें नवांश का स्वामी। ये आपको डी नाइन चार्ट से, तो डी नाइन चार्ट से आप देख सकते हैं। इससे पहले कि आप हिसाब करें कि भाई लगन की डिग्री के बराबर आठवीं राशि में कौन सा प्लेनेट बैठा है, वो चौसठवें नवांश में है या नहीं है, या कौन सी राशि आ रही है, उसके हिसाब से आप कैलकुलेशन करें, तो उससे अच्छा ये है क्योंकि आपको देखना पड़ेगा कि आपका जो नौ नौ हिस्से किए हैं, आठवें भाव में जो नवी राशि नौ चौसठवां नवांश आपका आ रहा है, वहां चौसठ से लेकर तिहत्तर तक आपके चलेंगे आठवें भाव में, बहत्तर तक, सॉरी चौसठ से बहत्तर तक चलेंगे आपके। तो चौसठवें नवांश में कौन सी राशि आती है, उसका स्वामी कौन है, वहां देखना मुश्किल हो जाएगा आपको। तो उसके लिए बेटर तरीका यही है कि आप नवांश कुंडली देख लीजिए। अगर आपको लगन से चौथा भाव देखेंगे तो उसमें जो राशि होगी उसका स्वामी चौसठवें नवांश का स्वामी, और अगर आप चंद्र से चौथा भाव देखेंगे तो उसका स्वामी भी चंद्र से चौसठवें नवांश का स्वामी। तो ये था चौसठवां नवांश। इसमें बस इतना ही ध्यान रखना है कि जो चौसठवां नवांश आपका हो या जो बाईसवें द्रेष्काण आपका जहां है, अगर वहां पे कोई भी अशुभ ग्रह गोचर में आते हैं तो परेशानी होती, ये चीज हम लोगों को ध्यान रखनी होती है। तो मैं इसके अंदर आपको ये बता रहा था कि कभी भी जब कुंडली देखें तो एक बार ये भी देख लें कि उस कुंडली में चौसठवें नवांश का स्वामी कौन है या बाईसवें द्रेष्काण का स्वामी कौन है, तो उससे आपको काफी कुछ आइडिया मिल जाए। तो आशा करता हूं आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मोटिवेट, मोटिवेशन मिलता है इन चीजों से। इसके अलावा हम लोग नवंबर के महीने में क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस astrology की। आप लोग में से कोई भी इंटरेस्टेड हो तो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।